केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र यही कारण है कि हत्याकांट के छिपे हुए राज को सामने लाने का प्रयास गिरीडी स्पी दीपक कुमार शर्मा की टीम कर रही है यही कारण है कि दीपक शर्मा द्वारा गठित विशेश जांच दल ने न्यायले से बैजु रविदास के रिमांड की अपील की और अदालत ने 48 घंटे का रिमांड भी दे दिया एक तरफ बैजु रिमांड पर है तो दूसरी तरफ बैजु का दरोगा दामाद राज कुमार भांजा विक्रम के अलावा पपु नामक युवक को शक के आधार पर पुलिस ने पूछ ताच के लिए हिरासत में ले रखा है राज कुमार को देवघर से लाने की बात कही जा रही है बैजु के घर में एक काम करने वाली नौकरानी को भी पूछ ताच के लिए पिरिटांट थाना बुलाया गया है सुत्रों समिली जानकारी के अनुसार उनके बैजु के अलावा इन चारों से स्पी दीपक की टीम ने कभी अलग अलग तो कभी एक साथ बैठा कर पूछ ताच की ससुर और दामाद को भी आमने सामने बिठा कर घंटों पूछ ताच होती रही प्रारंबिक पूछ ताच में बैजु अपने बयान पर कायम है हलाकि नौकरानी राजकुमार के साथ साथ विक्रम और पपूछ से अनिल के संदर में कुछ विशेश जानकारी मिली है इस कार्ण में मंगलवार का दिन काफी एहम है और आज कुछ महतुपूर्ण जानकारी भी पूलिस को मिल सकती है आपको बता दे की 6 अगस्त को पिर्टांट के पाल गंज खेतार डाबर मार्क पर एक प्लास्टिक से बंदी लाश मिली थी देर शाम मिर्तक की पहचान अनलियादव के रूप में हुई इसे भी चार्च के लिए पूलिस के टीम का गठन हुआ टीम ने मुफस्ल ठाना परभारी से इंस्पेक्टर श्याम किशोर महतो नगर ठाना परभारी से इंस्पेक्टर शैलिश परसाद पंचमबा बढ़ा बावु बैजू रविधास को गिरफतार कर लिया है इसके साथ हत्याँ प्रुक्त हत्यार और कार भी बरामत कर ली गई है